हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में Ramzan Iftar special smoke chicken puff बनाने की रेसिपी, जिसे आप बिना मेहनत में मिनटों में बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक बार इसे रमज़ानों में इफ्तार पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें चिकन का मिन्स लेना होगा, जिसको मैंने घर पे ही कूट लिया है फ्रेंड्स। तो तकरीबन ये ढाई सौ ग्राम चिकन है, बोनलेस चिकन लिया हुआ मैंने, जिसमें मैंने वन टेबल स्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डाली है, वन टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ, वन टीस्पून भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, साथ ही वन टेबल स्पून नमक और दो बड़े चम्मच हमें बिल्कुल ताज़ी दही डालनी है। दही को फेंट कर डालिएगा। इसी के साथ इसमें हमें one teaspoon dark soya sauce add करना है और साथ ही मैं इसमें मैं one tablespoon white vinegar add कर रही हूँ। अभी यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से इसको मिला लेना है और चिकन पे ये जो मसाले हमने डाले हैं इसको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है। ये देखिए चिकन का कलर चेंज हो गया है। सोया सॉस की वजह से इसमें फ्लेवर भी आता है फ्रेंड्स, प्लस कलर भी आता है। तो इस तरह से चिकन को हाथों से यूँ मिलाकर अभी ढक कर साइड पे रख दीजिए तकरीबन 10-15 मिनट। जब 10 से 15 मिनट हो गए हैं तो अब मैं यहाँ पे इसको एक फ्लेवर दे रही हूँ जिसमें स्मोक का फ्लेवर रहता है। तो चारकोल बर्न कर कर मैंने यहाँ पे रखा है और थोड़ा सा ऑयल डालकर स्मोक क्रिएट कर दिया है। अभी देखिए स्मोक बन रहा है इसके अंदर। तो तकरीबन पाँच से छः मिनट तक आप इसको इसी तरह से रहने दीजिए जब तक इसमें पूरा अच्छे से स्मोक बन नहीं जाता है। ये देखें बहुत ही प्यारी खुशबू आने लगी है। तो अब मैं इसको साइड पे कर लेती हूँ। नेक्स्ट स्टेप पे हमें क्या करना है कि दो कप मैदा लेना है, इसमें हमें नमक डालनी है वन टीस्पून और अब इसमें मैं थोड़ा सा घी डालूंगी। तो घी लगभग यहाँ पे मैं दो से तीन बड़े चम्मच ऐड कर रही हूँ। आप चाहिए तो ऑयल भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन क्योंकि ये पफ बन रही है ना, इसको घी से अगर मैदे में डालकर गूँथिएगा ना तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, प्लस ये फ्लेकी क्रिस्पी बनते हैं। तो अभी देखिए नमक डालकर घी डाली मैंने और इसको मैं अच्छे से मिला रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक चम्मच ना जो घी है ना वो और डालना है। तो कम पड़ रहा था क्योंकि मुट्ठी बंद रही है लेकिन पूरी तरह से बंद नहीं रही है, इसीलिए मैं इसको थोड़ा सा और घी मिलाऊंगी इसमें और डालकर इसको दोबारा अच्छे से क्रम्स कर लूँगी। तो घी डालकर हमें मोयम करना है बेसिकली, इसीलिए जिस जो हम जो पफ बनाए ना वो बहुत फ्लेकी क्रिस्पी बनकर तैयार हो। देखिए अब बिल्कुल अच्छी मुट्ठी बंद रही है। तो अभी यहाँ पे मोयम इसमें परफेक्ट डला हुआ है। अब इसमें हमें पानी डालना है और पानी डालकर थोड़ा थोड़ा इसको गूँथ लेना है। तो पानी एक बार में ही पूरा नहीं डालिएगा, मैंने एक कप टोटल पानी लिया है और फ्लावर मैंने दो कप लिया था। तो अभी देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट लूज़ डो हमें इसका गूँथना है, बिल्कुल मीडियम सॉफ्ट सा बनाना है। मैं आपको दिखाऊंगी कैसा। देखिए अभी दोबारा अच्छे से मैं इसमें पानी डालकर और अच्छे से इसको मिक्स करूंगी जिससे ये पूरा कंबाइन हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, आप ना एक बार ये नए तरह का स्नैक्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, रमज़ान में इफ्तार पे ये से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। बिल्कुल अलग सा लगता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे देखें, डो हमें इसको पहले गूँथ लेना है। तो मैंने चिकन को मैरिनेट करने के बाद में सबसे पहले डो गूँथ लिया है और जब ये इस तरह का कंबाइन हो गया है तो इसके ऊपर हमें थोड़ा ऑयल लगा देना है। इस तरह से ऑयल लगाने से इसकी जो लेयर है ना, फर्म सॉफ्ट रहती है और ये बहुत अच्छा सॉफ्ट बनता है। अब इसको ढककर हमें दस मिनट के लिए साइड पर रख देना है। तब तक हम नेक्स्ट स्टेप में फ्राइंग पैन लेते हैं और उसमें दो टेबल स्पून ऑयल डालकर एक छोटे चम्मच साबुत ज़ीरा डालूँगी मैं। ज़ीरा को थोड़ा इसमें मैं क्रैकल होने दे रही हूँ और अब इसमें मैरिनेट कर कर साथ ही स्मोक दिया हुआ जो चिकन है वो पूरा डाल देना है और डालकर इसको बिल्कुल अच्छे से भून लेना है। अभी फ्लेम लगातार हाई रखिएगा और हाई फ्लेम पे चिकन को फ्राई कर लीजिएगा। बेसिकली क्योंकि चिकन के ख़ुद के जूसेस वगैरह भी निकलेंगे तो वो सब रिलीज़ होगा, इसीलिए फ्लेम हाई रखिएगा। देखिए पूरा चिकन अच्छे से मिल गया है और अब इसका हल्का हल्का कलर तब्दील हो रहा है। तो ये अपना वाइट कलर पे आने लगा है और मसाले भी भुनने शुरू हो गए हैं। इस पॉइंट पे फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और इसकी लिड लगाकर इसे तकरीबन सेवन टू एट मिनट्स के लिए कुक कर लीजिएगा। तो तकरीबन तीन चार मिनट हुए हैं और बीच में मैं इसका चेक कर रही हूँ। देखिए मॉइस्चर निकलने लगा है। तो हल्का हल्का एक बार स्पैचुला से चला देने के बाद में इसको दोबारा लिड लगाकर फिर से हमें तीन चार मिनट के लिए और कुक कर लेना होगा जब तक इसका मॉइस्चर पूरा ड्राई नहीं होता। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सेकंड टाइम में मैं जब ने ओपन करा मैंने इसको तो यहाँ पे पूरा मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है और चिकन बहुत अच्छा सॉफ्ट हो गया है, गल भी गया है, मसाला भी भुन गया है। तो इस पॉइंट पे ये देखें बिल्कुल टूट रहा है इजली हाथों से। तो अब मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर रही हूँ, जिसमें प्याज, हरी मिर्च, हरी शिमला मिर्च और साथ ही हरा धनिया डालना है, ये ऊपर से डालना है हमें और डालकर इसको बिल्कुल अच्छे से मिला देना है। तो इनको हमें तकरीबन एक से दो मिनट तक हल्का सा इनमें डालकर फ्राई कर लेना होगा, जिससे ये थोड़े सॉफ्ट हो जाए और बहुत अच्छा टेस्ट आ जाए। तो इस तरह से जो चिकन बनती है ना, वो बहुत ही मज़ेदार स्टफिंग बनती है, प्लस जो चिकन पफ बनेगी ना, वो बहुत यमी डिलीशियस बनेगी। तो एक बार ना फ्रेंड्स ये क्रिस्पी स्नैक्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इफ्तार पे आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये स्टफिंग रेडी है, इसको साइड पे कर लेते हैं और वापस आते हैं डो की तरफ, जो कि हमारा बहुत अच्छा सेट हो चुका है। तो डो को देखें इस तरह से सेट होने के बाद में इसको दोबारा पंच लगाकर गूंथ लेना होता है और जैसा कि आप देख सकते होंगे पहले से अब में टेक्सचर कितना चेंज हो गया है और डो हमारा बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। अभी हमें इसकी गोल गोल बॉल्स बना लेनी है, तो ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी लोइयाँ मैंने इस तरह से बना ली हैं और अब इसको मैं बोर्ड पे लेकर बेल ले रही हूँ। तो थोड़ा सूखा फ्लावर लगेगा फ्रेंड्स इसको बेलने के लिए और इसको बड़ा कर लेना है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़े नहीं बेलने हैं, जितना लोई ली है ना उसी हिसाब से पूरी जितने शेप का ये मिलता है। देखिए इतनी थिकनेस रखी है मैंने और अब इसके बीच में हमें सेंटर में स्टफिंग डालनी है। तो तकरीबन वन टेबल स्पून फुल भरकर मैं स्टफिंग डाल रही हूँ और साइड्स पे मैंने ग्लू लगाई है। मैदे में मैंने पानी मिलाकर इसको मिक्स कर लिया है और वही ग्लू का काम करेगा और इसको चिपका देगा। और देखिए दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड कर देना है और फिर इसकी एक साइड पे फोल्ड लगानी है और फिर इसके अपोजिट साइड हमें फोल्ड करना है। तो यहीं पे टेक्निक फॉलो करनी है आपको।
एक साइड में स्क्वायर बॉक्स के जैसा फोल्ड करने के बाद में अपोजिट कर कर इसको फोल्ड कर देना है और बहुत प्यारा शेप आ जाता है। तो अभी मैं एक और आपको दिखाती हूँ जिससे आपको परफेक्ट तरह से समझ में आ जाए। बीच में स्टफिंग डालिएगा गोल बेल कर, उसके बाद में साइड्स को उठाकर फोल्ड कर दीजिएगा और फिर एक दोनों तरफ़ से एक साइड ऊपर एक साइड नीचे की तरफ़ फोल्ड कर देना है। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, इसकी जो इसकी जो फोल्डिंग है ना बहुत इजी है। तो आप एक बार इस तरह से फोल्ड करते हुए ये चिकन पफ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत फ्लेकी होता है और कोई भी आपको इसमें बहुत सारी लेयर्स वाली पफ बनाने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही काफ़ी है। और जब ये सारे रेडी हो गए हैं तो अब मैं यहाँ पे तेल गरम कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम हाई कर कर तेल को मीडियम हॉट गर्म कर लिया है। और जैसे ही हमारा ऑयल मीडियम हॉट हो जाता है ना, इसमें एक कर कर हमें सारे पफ डाल देने हैं। देखिए जब आप शुरू में डालेंगे ना तो ये नीचे बेस में रहेगा और जैसे ही तेल गर्म होने लगेगा ना, ये ऊपर फ्लोट करने लगेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, पूरा पफ ऊपर आ गया है और फूल फूल सा गया है, फूला हुआ दिख रहा है। यहाँ पे इसकी लेयर्स क्योंकि मैंने ग्लू से चिपकाई है तो ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। तो इस बात की टेंशन तो आप बिल्कुल भी नहीं लें कि ये ओपन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ग्लू से इसको मैंने चिपकाया हुआ है। तो ये देखें, बहुत अच्छे से मैं इसको ईजिली हैंडल करते हुए ऊपर नीचे कर कर फ्लिप कर रही हूँ और बहुत प्यारा सा गोल्डन सा कलर आने लगा है। आप देख सकते हैं ये कितना कलरफुल, कितना प्यारा सा क्रिस्पी दिख रहा है और कलर बहुत गोल्डन प्यारा सा आ रहा है। इसी की कलर बता रही है कि ये कितनी क्रिस्पी होगी। तो बस इस तरह से लगातार फ्लेम हाई कर कर इसको फ्राई कर लीजिए फ्रेंड्स। स्टार्टिंग में प्लीज़ आप फ्लेम को ना मीडियम ही रखिएगा, मतलब तेल को मीडियम ही रखिएगा गरम, तभी डालिएगा। और डालकर ये देखिए टमाटो केचप के साथ में इसको सर्व करें। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा करारा, ये मज़ेदार सा चिकन पफ आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत ज़्यादा आसान सी रेसिपी है, स्टफिंग बहुत मज़े की बनती है। और मैंने इस तरह की रेसिपी आलू या पनीर से भी बनाना बताई है फ्रेंड्स, तो आपने नहीं देखी है तो जाकर प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिएगा। वेज ऑप्शन भी है इसमें और नॉन वेज में मैंने चिकन से ही बनाना बताया है। तो ये वाला कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितना क्रिस्पी करारा है, एक बार ज़रूर बनाएं, खुद भी खाएं, सबको खिलाएं, फैमिली में इंजॉय करें। तो रेसिपी पसंद आई फ्रेंड्स तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.